Welcome student, स्वागत है आपका नई क्लास के साथ। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे हम SSC MTS 2024 exam को लेकर। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि सर SSC MTS को लेकर के वीडियो प्रोवाइड कराइए, तो आप सभी के कमेंट्स को देखते हुए आज की क्लास बहुत ज़्यादा स्पेशल रहने वाली है। आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे एक सीट पर कितने फॉर्म फिल हुए हैं, पिछले वर्ष से क्यों कम आवेदन हो रहे हैं इस बार, कम हाइट वालों के लिए नौकरी पक्की है ऐसा कुछ कहा जा रहा है, क्या ये बात सही है, फॉर्म में कौन कौन सी कमी नहीं रहनी चाहिए, इन सभी टॉपिक्स पर हम इस वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। और अगर उसके बाद भी कोई डाउट्स है आपको तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपके सभी डाउट्स क्लियर करने की जिम्मेदारी Perfect Maths4k की टीम की। देखिए मेन पॉइंट पर इन टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं। कट ऑफ कितनी रहेगी, एग्जाम डेट कब तक होने वाली है, कंपटीशन हाई है या लो, एक सीट पर कितने आवेदन है, इन टॉपिक्स को लेकर के आपके दिमाग में भ्रम चल रहा है कि सर कट ऑफ क्या रहने वाली है, एग्जाम डेट का कुछ बताइए, या पिछली बार की तरह आगे एग्जाम डेट आपकी एकदम प्रोवाइड कराई जाएगी, कंपटीशन इस बार ज़्यादा है या कम है, और एक सीट पर कितने फॉर्म यहाँ पर फिल हुए हैं, इन टॉपिक्स को हम यहाँ चर्चा करने वाले हैं। तो आइए बिना टाइम वेस्ट करते हैं क्लास की स्टार्टिंग। देखिए अगर मैं 2020 से लेकर के बात करूं तो 2020 में फ्रेंड्स यहाँ पर जो थे करीब 3972 पद निकले थे, ठीक है। 2020 की बात कर रहे हैं, नौ हज़ार सॉरी तीन हज़ार नौ सौ बहत्तर मिस्टेक, तीन हज़ार नौ सौ बहत्तर वैकेंसी थी, करीब उसमें 45 लाख फॉर्म फिल हुए थे, ठीक है। ये बात तो आप यहाँ समझ सकते हैं। 2021 के आंकड़ों पर नज़र डालें तो करीब सात हज़ार सात सौ उनतालीस वैकेंसी थी और उनतालीस लाख आवेदन हुए थे 2021 में। SSC MTS की बात कर रहे हैं। अगर हम 2022 की बात करें तो 12,523 पद थे और चौवन लाख फॉर्म यहाँ पर फिल हुए थे। आप इससे समझ सकते हैं यहाँ पर। इसी के अकॉर्डिंग 2023 की बात करें तो लगभग एक हज़ार पाँच सौ अट्ठावन पद थे आपके और 26 लाख फॉर्म यहाँ पर फिल हुए थे। इसके साथ साथ अगर हम बात करें 2024 की तो 2024 में 8,326 पद हैं और अब तक कितने फॉर्म फिल हुए हैं तो देखिए अभी फॉर्म का कोई स्पष्ट आंकड़ा नहीं है क्योंकि 31 जुलाई लास्ट डेट है। तो जितने भी यूट्यूब पे बता रहे हैं आपको कितने फॉर्म फिल हुए हैं, इतने फॉर्म फिल हुए हैं, तो ये बिल्कुल फेक है क्योंकि जब अभी फॉर्म की लास्ट डेट ही नहीं हुई है, फॉर्म कंफर्म ही नहीं हुआ है कि कितने फॉर्म फिल हो गए, क्योंकि डेली फॉर्म फिल हो रहे हैं। अभी इकतीस जुलाई लास्ट डेट है तो इकतीस जुलाई तक फॉर्म आपके फिल होंगे, उसके बाद आपको कुछ स्पष्ट पता लगेगा कि आपके फॉर्म कितने फिल हो चुके हैं। ये जितने भी आपको दिखा रहे हैं कि 40 लाख, 45 लाख, 40, 50 लाख, ये बिल्कुल फर्जी तरीके से दिखाया जा रहा है आपको, क्योंकि अभी डेट कंफर्म हुई नहीं, अभी तक फॉर्म आपके डेली फिल हो रहे हैं, तो आप स्पष्ट आंकड़ा नहीं लगा सकते।
ठीक है, ये तो कोर्स बेचने के लिए, अपने भले के लिए गरीब स्टूडेंटों को छला जा रहा है पूरी तरीके से। तो इसको देखते हुए मैंने ये वीडियो आपको प्रोवाइड कराया है। तो देखिए अभी कोई स्पष्ट आंकड़ा नहीं है कि आपके कितने फॉर्म यहाँ पर फिल हुए हैं। इकतीस जुलाई रात बारह बजे के बाद हम आपको बताएंगे कि आपके टोटल फॉर्म कितने फिल हुए हैं। ठीक है, इससे पहले आपको सटीक आंकड़ा यहाँ पर नहीं लगा सकते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं हम एग्जाम डेट की। तो देखिए आपकी जो एग्ज़ाम होने वाला है वो अक्टूबर से नवंबर के मध्य होगा। ठीक है, अक्टूबर से पहले आपका किसी भी हाल में एग्ज़ाम नहीं होने वाला है। ठीक है, क्योंकि अक्टूबर में ही आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। पिछली बार भी आपका एग्ज़ाम सितंबर अक्टूबर में हुआ था SSC MTS का, इस बार भी आपका अक्टूबर नवंबर में एग्ज़ाम रहने वाला है। ठीक है, और अगर हम बात करें एक्सेप्टेड कट ऑफ की, तो देखिए कट ऑफ जो रहता है वो दो दो पॉइंटों पर डिपेंड करता है। ठीक है, समझने की कोशिश करिए। कट ऑफ जो रहता है स्टूडेंट वो आपको दो पॉइंटों पर यहाँ पर रहने वाला है। सबसे पहले बात करेंगे वैकेंसी। वैकेंसी के अकॉर्डिंग आपको पद का पता, सॉरी कट ऑफ का अंदाज़ा लगाया जा सकता है और एग्जाम लेवल, इन दो पॉइंटों पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहती है आपकी कट ऑफ। जो कट ऑफ आपकी तैयार कराई जाती है वो वैकेंसी पर और एग्जाम लेवल पर। हो सकता है आपका एग्जाम बहुत ज़्यादा टफ आ जाए या बहुत ज़्यादा ईजी आ जाए, तो उसी के अकॉर्डिंग आपकी कट ऑफ तैयार की जाती है और उसी के अकॉर्डिंग आपको नॉर्मलाइजेशन दिया जाता है कि कितना नॉर्मलाइजेशन आपको देना है। तो देखिए अगर आप करीब 130 स्कोर बना रहे हैं तब आप अपने आप को आप सेफ सेफ स्कोर में समझिए। ठीक है, 130 का आप अपने आप को अंदाज़ा लेकर के चलिए, तब जाके कहीं कुछ हो पाएगा। तो देखिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स यही है कि आपकी वैकेंसी, एग्जाम लेवल, इन दो पॉइंटों के अकॉर्डिंग आपकी कट ऑफ तैयार की जाती है, चाहे कोई भी एग्जाम हो, और उसी के अकॉर्डिंग जो है आपका नॉर्मलाइजेशन दिया जाता है। ठीक है, तो देखिए इन सभी टॉपिक्स पर आपको कोई डाउट्स नहीं होना चाहिए, क्योंकि अभी आपको कोई स्पेशली नहीं पता लगा है कि चालीस लाख या पैंतालीस लाख फॉर्म फिल हुए हैं। जैसे इकतीस जुलाई फॉर्म फिल होने ऑफ होंगे, उसके नेक्स्ट हम वीडियो आपको प्रोवाइड कराएंगे, वही ऑफिशियल डाटा के अकॉर्डिंग कि जी हाँ दोस्तों आपके इतने फॉर्म फिल हो गए हैं, इतने फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं और क्या-क्या रहने वाला है। ठीक है, जो भी आंकड़ा होगा वो सबसे सटीक होगा और एसएससी की ऑफिशियल साइट से आपको लिंक्ड खबर यहाँ पर दी जाती है। तो आज की क्लास में इतना ही। कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए, और क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक करिए वीडियो को और अपने फ्रेंड में शेयर कर दीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। बराबर बेल आइकन का निशान मिलेगा उसको प्रेस कर लें ताकि जो भी मैं क्लासेस अपलोड करी जाएँ वो आपको सबसे पहले मिलती जाएँ। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you for watch, thank you for support.